Congress में शुरू हुआ जीत का जश्न, जीत तय, BJP नेताओं को दिखी बड़ी हार। काउंटिंग से पहले सजाया गया Congress का मुख्यालय। चुनाव परिणाम आने के बाद खड़गे और राहुल पहुँचे Congress कार्यालय। लोकसभा चुनावों के लिए सुबह आठ बजे काउंटिंग होगी। विपक्ष जीत को लेकर पूरी तरीके से आत्मविश्वास में दिखाई दे रहा है। Congress मुख्यालय पर तैयारियाँ पूरी हो गई हैं। काउंटिंग शुरू होने के कुछ देर बाद ही यहां नेताओं का जमावड़ा भी शुरू हो जाएगा। Congress मुख्यालय को सजाया जा रहा है, बड़ा टेंट लगा दिया गया है, टेबल कुर्सी लगाई गई, कार्यकर्ताओं को बांटने के लिए मिठाइयां बनवाना भी शुरू कर दिया गया है, ढोल ताशे का इंतजाम है। दोपहर 12 बजे के बाद पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और Rahul Gandhi भी Congress कार्यालय पहुंच सकते हैं। Congress कार्यकर्ताओं के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। पार्टी तय मान रही है कि उसकी जीत होने वाली है। इस बीच पार्टी नेताओं को लेकर नतीजों पर नजर बनाए रखने के आदेश भी दिए गए हैं। किसी भी गड़बड़ी की सूरत में लीगल टीम भी तैयार बैठी है। जैसे ही गड़बड़ी की खबर मिली, तुरंत ही कोर्ट में याचिका दायर कर दी जाएगी। Congress को पूरा भरोसा है कि इंडिया गठबंधन दो सौ पचानवे सीट जीतने में कामयाब हो रहा है। सीटों की संख्या इसके ऊपर ही जाने वाली है। दो सौ पचानवे से कम सीट किसी भी सूरत में नहीं मिलेंगी। पार्टी की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि 6 जून को पीएम का नाम इंडिया की तरफ से घोषित कर दिया जाएगा। 8 जून को नई सरकार का शपथ ग्रहण हो जाएगा। जिस तरह के Congress मुख्यालय को जो सजाया जा रहा है, उससे साफ हो गया है कि इंडिया की सरकार बनने वाली है। Congress की तैयारियों को देखकर BJP में भी हड़कंप मचा हुआ है। जेपी नड्डा ने आज पार्टी के उम्मीदवारों के साथ ढाई घंटे तक बैठक की। अधिकांश उम्मीदवार वर्चुअली जुड़े थे। नड्डा ने एक-एक सीट का फीडबैक लिया, लेकिन वो भी जीत को लेकर आश्वस्त नहीं हो पा रहे हैं। वो बात अलग है कि मीडिया के सामने वो जीत के बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं। Congress के नेताओं ने भी साफ कर दिया है कि अगर ईवीएम में हेराफेरी नहीं होती तो फिर इंडिया की सरकार बनने से कोई नहीं रोक सकता। जनता ने इंडिया को सरकार बनाने का फैसला किया है, बाकी का जो कुछ होगा वो 4 जून को सामने आ जाएगा। वैसे जीत जनमत की ही होनी चाहिए। मशीन के सहारे अगर जीतने की कोशिश की गई तो इसके लिए परिणाम सही नहीं होंगे। फिलहाल Congress और इंडिया गठबंधन अपनी जीत तय मान रहा है, इसीलिए जीत के बाद के आयोजनों की तैयारी भी शुरू हो गई है। काउंटिंग के दौरान किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं हो, इसे लेकर 1 जून को Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर इंडिया गठबंधन की बैठक हुई थी, जिसमें साफ कर दिया गया था कि कोई चूक नहीं होगी। तेजस्वी यादव ने भी कहा कि 2020 के विधानसभा चुनावों में हमने देखा था कि किस तरह से प्रशासन की मदद से BJP ने चुनाव जीत लिया था। दरअसल 2020 के विधानसभा चुनावों में महागठबंधन की जीत तय मानी जा रही थी, लेकिन कांटे की टक्कर में एनडीए जीत गया था। आरजेडी की तरफ से दावा किया गया था कि 20 विधानसभा सीटें ऐसी थी जहां उसका उम्मीदवार चुनाव जीत गया था, लेकिन जिला निर्वाचन अधिकारी ने आरजेडी के जीते हुए उम्मीदवार को सर्टिफिकेट नहीं दिया था।
बाद में यह कहा गया कि काउंटिंग खत्म नहीं हुई और थोड़ी देर बाद एनडीए के उम्मीदवार की जीत का ऐलान कर दिया गया और उसे सर्टिफिकेट भी दे दिया गया। लेकिन इस बार तैयारी पूरी कर ली गई है। इस तरह की कोई भी गड़बड़ी रोकने की तैयारी पहले से ही है, इसीलिए हर सीट पर वकीलों की फौज लगाई गई है। वैसे सिर्फ Congress कार्यालय पर ही इस समय हलचल नहीं मची है, बल्कि इंडिया गठबंधन के दूसरे दलों के कार्यालय में भी इस समय जमकर उत्साह दिखाई दे रहा है, क्योंकि पूरा इंडिया गठबंधन इस बार ये तय मान रहा है कि उसकी सरकार बन रही है, मोदी सरकार की विदाई तय है।